फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम सबसे बड़िया गेमिंग प्रोसेसर के बारे में बताने वाले हैं यदि अब भी हमारे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को प्रीज सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाईए और साथ वीडियो को अंतक देखना न भूले मोबाईल में एक से आठ तक के कोर होते हैं वाले प्रोसेसर मार्केट में उपलब्दे जैसे सिंगल कोर, डियोल कोर, क्वाड कोर, हिक्जा कोर और डेका कोर जैसे प्रोसेसर उपलब्द है मोबाईल में यदि सबसे बड़िया गेमिंग प्रोसेसर की बात करें वो भी सिर्फ गेमिंग के हिसाब से जो बजेट गेमिंग फोन है जिसमें हमें एक अच्छा गेमिंग एक्सट्रियन्स मिलता हूँ वह हम Qualcomm Snapdragon की और जा सकते हैं हमारी लिष्ट में सबसे पहले नंबर पर आता है Snapdragon power processor जो की सबसे powerful processor है Qualcomm Snapdragon यह processor सबसे ज़्यादा powerful है क्योंकि इसकी speed, giga voltage और performance बागी processor से कई ज़्यादा है और इसका GPU भी काफी powerful है इसका इस्तमाल अधिकतर gaming phone के लिए किया जाता है इसमें Snapdragon में आपका 800 series, 700 series, 600 series देखने को मिलती है अब हम आपको Bionic chipset processor के बारे में बता दे हैं Bionic chipset आपको Apple के device में देखने को मिलती है Apple अपने iPhone और iPad के लिए खुदी processors डिजाइन करता है जिसमें Apple silicon भी कहा जाता है Apple अपने device में Apple A14 Bionic और A13 Bionic chipset के उप्योग करता है बात करें Samsung, Samsung के phone में आपको देखते हैं इसमें आपको Exynos processor देखने को मिलता है अब यह processor उन देशों में जहां Samsung United State के बाहर phone बेचता है इसमें आपको Exynos 2100, 990, 9611 सामिलें नेक्स्ट प्रोसेसर की बात कर रहे हैं जो कि MediaDeck है MediaDeck इक बजट friendly processor बनाती है बहुत सारे smartphone में ब्रांड समें इसका उप्योग किया जाता है तीन प्रकार की series रहती है चलियां इन पर नजल डालते है फर्स्ट नमबर पर MediaDeck Diamond City आती है जो कि काफी तेज powerful performance वाले और अच्छे ग्राफिक्स वाले प्रोसेसर प्रोवाइड करती है हेलियो जी की series जो कि gaming के लिए अच्छे ग्राफिक्स के लिए प्रोवाइड होती है और हेलियो P series जो कि budget train वाले फोनों में इस्तमाल गी जाती है कि हम रोज डेली रूटिन में जो फोन यूज करते हैं उसके लिए उप्योक किया जाता है